नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे किसी भी लोक सूचना पदाधिकारी पीआईओ द्वारा किसी भी RTI कार्यकर्ता आवेदक को किसी भी प्रकार की हानि की संभावना या जाल मा, जान माल की क्षति की संभावना या धमकी दी जा रही है तो इसकी शिकायत आप राज्य सूचना आयोग में भी कर सकते हैं या केंद्र सूचना आयोग में भी कर सकते हैं। इसकी शिकायत मैंने एक लोक सूचना पदाधिकारी की की थी, जिसकी सुनवाई भी होने वाली है, जिसमें मैंने अपना पक्ष रखने हेतु यह प्रतिवेदन दिया है। आप लोग भी यदि किसी भी लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा धमकी दी जा रही है, हत्या कराने का प्रयास किया जा रहा है या भ्रष्टाचार को दबाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है, तो उसके खिलाफ आप संबंधित सूचना आयोग में अवश्य करें। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें तथा इतना शेयर करें कि हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके तथा एक लाइक अवश्य कर इस चैनल को भी सपोर्ट करेंगे तथा मुझे भी सपोर्ट करेंगे। तो चलिए देखें हम लोग किस प्रकार अपना प्रतिवेदन दे सकते हैं। सत्यमेव जयते। सेवा में श्रीमान राज्य सूचना आयुक्त पीसी चौधरी हैं bihar में एक, उनके ही कोर्ट में यह सुनवाई है। सूचना आयोग पटना 15, विषयवाद संख्या इतना के दिनांक इतना के अपराह्न में अपना पक्ष रखते हुए प्रतिवेदन देने के संबंध में यह मेरा नाम और पता है। अपना शिकायतकर्ता नाम पता लिखेंगे। बनाम में लोक सूचना पदाधिकारी उसका नाम अवश्य लिखेंगे। जो भी लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा आपको धमकी दी जा रही है या डराने हत्या करने का प्रयास किया जा सकता है, तो इस संबंध में उस लोक सूचना पदाधिकारी का नाम अवश्य लिखेंगे। सह भूमि सुधार उपसमाहर्ता उदाकसुंजन मधेपुरा, यह प्रतिवादीगण है। महाशय सविनय निवेदन पूर्वक कहना चाहता हूँ कि पहला, मैंने RTI act 2005 के तहत रजिस्टर्ड डाक संख्या इतना से प्रपत्र को द्वारा वांछित सूचनाएं के लिए आवेदन प्रेषित किया था, लेकिन वांछित सूचनाएं नहीं दी गई एवं डांट फटकार कर भगा दिया गया। दूसरा, लोक सूचना पदाधिकारी कुंदन कुमार द्वारा मेरे प्रतिपक्षियों से मिलकर दिनांक 22/3/2021 को जो भी आपके प्रतिपक्षीगण हैं उनका नाम दे सकते हैं या जिस जिसके माध्यम से वह आपको धमकी दिया जा रहा है, कोई स्टाफ हो, कोई लोक सेवक हो, कोई कर्मचारी हो, पदाधिकारी है, उसका नाम स्पष्ट अवश्य लिखें एवं अन्य से मिलकर मेरी हत्या कराने की साजिश की गई थी। तीसरा, मैंने नामांतरण अपीलवाद संख्या इतना से संबंधित सूचनाएं की मांग किया था, लेकिन संबंधित संपूर्ण अभिलेख का न तो बाज़ाब्ता नकल दिया गया, न ही RTI एक्ट के तहत वांछित सूचनाएं प्रदान की गई।
चौथा, ऐसी स्थिति में दोषी पदाधिकारी कर्मचारी पर धारा बीस एक और बीस दो के तहत कार्रवाई करने की कृपा की जाए एवं धारा उन्नीस आठ बी के तहत मुझे हुई आर्थिक क्षति के लिए मुआवजा भी दिलाने की कृपा की जाए। इसके लिए मेरा पूरा परिवार श्रीमान का आभारी बना रहेगा। नोट में आप जो भी शिकायत करना चाहते हैं वो अवश्य लिख दें। नोट, अब भी लोक सूचना पदाधिकारी कुंदन कुमार द्वारा मेरी हत्या की साजिश रची जा रही है, क्योंकि इसके झूठे रिपोर्ट का खुलासा एवं शिकायत किया गया है। यदि मेरी हत्या होती है तो इसका जिम्मेवार कुंदन कुमार भूमि सुधार उपसमाहर्ता भी होगा। अपना हस्ताक्षर, पूरा पता लिखेंगे, मोबाइल नंबर भी दे सकते हैं। जो अनुलग्न में नक में जो भी प्रपत्र को हो, आदेश की प्रति हो, जो भी बाजाप्ता नकल हेतु भी जो आवेदन दिया गया हो, जो भी आपको बात से संबंधित कागजात हो, उसे अनुलग्नक में संलग्न कर कुल पेज अवश्य लिख देंगे अपना सूची तैयार करके। इस प्रकार हम लोग किसी भी लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा या <clears throat> किसी भी लोक सेवक कर्मचारी के द्वारा डराया धमकाया जाता है आवेदक को, RTI कार्यकर्ता को, तो इससे संबंधित शिकायत बाद सूचना आयोग में अवश्य करें, जिस पर कार्रवाई भी सुनिश्चित करवाई जा सकती है। जय हिंद।